अलो फ्रेंड्स स्वागत आप सभी का देफ्यूजस एजुकेशन पर रीट लेवल दो शिफ्ट दो का पेपर आपको शोसल इस्टेडीज का स्ट का पूरा पेपर ऑफिशल आंसर की जो बोड ने आज ही जारी की है 18 अगस्त 2022 को उसके आधार पर पूरा सॉल्ट पेपर आपको इस वीडियो मिलने वाला है स्ट सामाजिक अध्यान शोसल इस्टेडीज का यह पूरा पेपर है और पहले कुशन पर आजाते हैं पहले कुशन है 91 नंबर से ठीक है एक राजा अवंति पुत्र और बुद्ध के अन्याई कच्चन के बीच समवात कौन से बहुत गरंत में है 91 में ऑप्शन नंबर यहां विनाई पिटक विनाई पिटक आगे चलते हैं अगले कुशन पर आजाते हैं 93 93 में कहा गया है 93 में कहा गया है भारती दर्शन की 6 पदती शड़ दर्शन में कौन शामिल है 93 में ऑप्शन नमबर B आ जाएगा यहाँ पर वाईशेशिक आ गया जाते हैं 94 पस्चिम एशिया की यूनानी शार्शक सैल्यूकस निगेटर के राज़तूत के रूप में मौरकाल में भारत कौन आया तो इसमें आपके 94 में D आ जाएगा मेगस्तिनीज ऑप्शन D मेगस्तिनीज आगे चलते हैं 95 पर आजाते हैं 95 में है अरीका मेडू के विशय में पूर्ण सत्यकतन बताईए तो 95 में आप्शन नमबर ये आ जाएगा एक या नुसार एक सही है यह पुड़ू चेरी में इस्तित था दो सही है अरीका मेडू मेटो पूर्ण पत्तन था और तीन ये भी सही है यह है एनफोरा जैसे पात्र मिले हैं 96 जीनी तीरतियात्री श्वैन सांग किस राजा के दर्बार में रहे थे 96 में ओक्षन नमबर सी आ जाएगा हर्श आगे चलते हैं अगले कुशन पर आयते हैं 97 पर और इसमें जैसा कि का गया है कौन से नाटक में गुपत काल में एक गरीम उचवारे के साथ राज करमचारियों के दुर्विभार के बात कही हुई है 97 में ओक्षन नमबर बी आ जाएगा यहां बिज्ञान शाकुंतलम 98 वीतरगाओं का मंदिर कहां पर इस्तित है 98 में ओक्षन नमबर यह आ जाएगा उत्तरपरदेश में 99 पर आ जाते हैं 15 वी शतापदी के उत्तरार्द में शंकरदेव जो वैशनव धर्म के मुख्य परचारक थे के उत्तेशों को किस नाम से समोधित किया जाता है 99 में ओक्षन नमबर डिया जाएगा बगवती धर्म 100 पर आ जाते हैं 100 नमबर यह कुशन पर और जैसा कि इसमें कहा गया है 100 नमबर यह कुशन में मुगल काल में मुगल काल में खुद कास्ट वै पाही कास्ट क्या थे मुगल काल में खुद कास्ट वै पाही कास्ट क्या थे तो 100 नमबर यह कुशन में ऑप्षन नमबर डिया जाएगा किसानों के परकार भाग से 102 इस्तरी पुरुष तुल्णा नाम से किताब किसने प्रकाशित करवाई 102 में आ जाएगा ताराबाई शिंदे ताराबाई शिंदे 103 पर आcriptions महाराष्ट के सतारा में समानांतर सरकार परती सरकार की इस्तापना कब की गई 103 में option number आ जाएगा यहां पर दोस्तों B, 1943 में 1943 में 104 भारत की समविधान की उद्देशिका में कौन सा सब्द नहीं दिया गया है 104, 104 में D आ जाएगा भाशा 105 भारत में पत्विक्रेता, जिविका संडक्षन और पत्विक्रे विनीमयन विनीयमन अधिनियम कब लागू हुआ 105 में option number D आ जाएगा 2014 में option number D आगे चलते हैं अगले कुशन पर और 106 इसमें कहा गया है 106 में 106 नमबर के कुशन में कहा गया है आवशिष्ट शक्तियों का सिद्धान का प्रावधान भारत में किस देश के समविदान से लिया गया है 106 में option number आ जाएगा D कनाड़ा के समविदान से 107 भारत में राष्टपती फकरुदीन अली अहमत की बृत्यों के बाद कारवाग राष्टपती के रूप में किसने कारे किया 107 में A आ जाएगा BD जत्ती 108 किन दो राज्यों की लोकसवा निर्वाचन छेत्रों की संख्या समान है 108 में C आ जाएगा आंदर प्रदेश राजस्थान 109 बच्चों की सुविदाय मदद के लिए निशुल के हेल्प लाइन नंबर है 109 में आ जाएगा उप्शन नंबर D 1098 एक सो दस भारत में किस सम्विदान संसुदन द्वारा मंत्री परिश्ट का आकार निर्दारित किया गया ऑप्शन B आ जाएगा 91 एकराण में आगे चलते हैं 111 1989 में कि समीती ने इस्थानी शार्षन के निकायों को सम्विदानी के दरजा प्रदान करने की सिफारिश की 111 में ऑप्शन नंबर A आ जाएगा PK थूंगन समीती PK थूंगन समीती 112 नंबर एक कुशन पर आ जाते हैं इसमें जैसे कि कहा गया है उपादियों का अंत किस मौलिक अधिकार का हिस्सा है 112 में यह आ जाएगा समता का अधिकार 113 नंबर एक कुशन पर आ जाते हैं इसमें कहा गया है भारत के सम्विदान की आठवी अनुसूची में अनुसूचित बाशाओं के सही सम्हों को पैचाने तो 113 नमबर के कुष्ण में दोस्तों आप्शन नमबर जो आजाएगा वो आजाएगा सी संथाली हिंदी संस्कृत 114 गलोब पर वह वृत जो दिन वह रात को विवाजित करता है एक्सोचोदह ने आ जाएगा परदीप्ती वृत प्रदीप्ती वरित 115 अवरोही पवने प्रवाहित होती है 115 में अजाएगा परवत से घाटी की तरफ 116 एस तरंग 6 छहेत्र पाविस्तार लगबग है 116 में B आ जाएगा यहां पर B 105 डिग्री से 105 डिग्री 105 डिग्री से 105 डिग्री ठीक है और 117 कयाल किस तट परिस्तित है कयाल किस तट परिस्तित है 117 में A आ जाएगा मालावार तट A मालावार तट 118 बैतोलिक्त लैकोलित लैपोलित वैफैकोलित संबंदित है 118 में भी आ जाएगा ज्वाला मुखी से ज्वाला मुखी से आगे चलते हैं एक सो अगले कुर्शन पर आजाते हैं 119 पर 119 में का गया है फेयंस के बारे में कौन से गतन पूर्णता है सत्य है 119 और 119 में आप्शन बता जाते हैं पहले आप्शन नमबर सी आ जाएगा सी के अनुसार तीन चार और पांच तीन बालू या इसफटिक पत्थर के चूर्ण को गोंद में मिलाकर ये सही है चार उसके बाद उन वस्तों पर एक चिकनी पर चड़ाई जाती है और पांच फैयान स से मन के चूडिया जूंकिया और चोटे बरतन बनाया जाते हैं आगे चलते हैं 120 पर आजते हैं रिग वेदिक काल के विशय में कौन से गतन सकते हैं 120 में ऑप्शन नमबर आ जाएगा एक ऑप्शन एक अनुसार एक सही है सोम एक पोदा था और तीन सूक्त का मतलब अच्छ सदाबाहार सी पर चला जाएगा महुगनी उसन कटी बंदिये परणपाती डी पर चला जाएगा साल परवती है यह चला जाएगा एपर इस्पूस और मैंग्रोव तार्ड ठीक है बी पर तो सी नमबर वाला उप्शन आ जाएगा सी डी ए भी आगे चलते हैं 122 पर आजते ह दीला चत्तीजगड 123 राजस्तान में रावली प्रवतमाला किस दिशा में विस्त्रित है 123 में ऑप्शन नमबर सी आ जाएगा दक्षिन पस्चिम से उत्तर पूर्व 124 पर आ जाते हैं निमने लिकित जिलो वजलवायों प्रदुशों को सुमेलित कीजिए तो यह 124 नमबर कुिशन में आपके पर ऑप्शन नमबर यहाँ पर दोस्तों डी आ जाएगा ओप्शन डी डी सी बी अ जैसल मेर शुशक जैपूर यह चला जाएगा आपके आरदर और जालावार आठी आरदर ठीक है आगे चलते हैं 125 पर आजाते हैं 125 में कहा गया है जिला एवं परियोजना के संदर में अप्शन नमबर ए आ जाएगा एक एनुसार 134 एक चितोड़गर राणा परताब सागरबांद तीन उदैपूर मांसी वागल परियोजना और चार परताबगर जाकम परियोजना ये सही है 126 नमर का जो कुशन है दोस्तों किन फसलों के उतपादन में राजथान का बारत में परतमिस्तान है 126 इसमें आप सभी को बोनस अंक जैसा की बोड ने जारी किया है 126 में बोनस अंक दिये गए है किन फसलों के उतपादन में राजथान का बरतमिस्तान है ये बारत का बरतमिस्तान है राजथान का बारत में तो इस question में आपको bonus अंक दिये गए है 127 नमर एक question में कहा गया है 2001 से 2011 की अवदी के दोरान गंगानगर जिली की जनसें का विरती दर है 127 में option number A आजाएगा यहाँ 10 परतिशत 128 विशम घाटी पंचानन की संग्या मिवाड़के के शाशक को दी गई थी 128 में A आजाएगा राणा हम्मीर 128 सतावनी करांती के समय उद्यपुर के महाराना कौन थे 139 में B आजाएगा स्वरूप सिंग और आगे चलते हैं अगले पर आजाते हैं 130 पर और 130 में जैसा की कहा गया है 130 में कहा गया है दोस्तो राजपुताना मध्य भारत सभा का 3 अधिवेशन कहाँ पर हुआ और 130 में option number C आजाएगा अजमेर में 131 पर आजाते हैं ब्रीहत राज़स्थान का प्रदानमंत्री किसे बनाए गया था रिपीटेड कुश्चन है पहले भी आ चुका है प्रिहत राजस्तान का प्रदानमंत्री किसे बनाय गया था 131 में option number C आजाएगा हिरालाल सास्तरी ये आपके वीडियो भरती में देखने को मिला था और इन संबंदित प्रशन आते ही रहते हैं प्रिहत राजस्तान का प्रदानमंत्री किसे बनाय गया था हिरालाल शास्ती रिपेटेट कुछन है बानासुर का शहीद नाम से कौन सा प्रमुक व्यक्ति जाना जाता है तो 132 में ऑप्शन नमबर बी आ जाएगा मेजर शैतान सिंग 133 चूरू दुर्ग का निर्मान 1749 में किसने करवाया 133 में ऑप्शन नमबर डी आ जाएगा ठाकुर कुशाल सिंग ने 134 पर आ जाते हैं 134 में का गया है तुलसी हालरो तिमनिया वैपोत नमक आपूशन महिला हूं द्वारा सरीर के कौन से बाग पर पहने जाते हैं 134 में ऑप्शन नमबर बी आ जाएगा गला 135 विज़दान देथा कि पुस्तक दुविधा पर कौन सी फिल्म का निर्मान हो चुका है 135 में ऑप्शन नमबर सी आ जाएगा दुविधा पहेली आगे चलते हैं 134 पर हेला ख्याल नामक लोक नाटे रास्ताने कौन सी चेतर से संबंदित है 134 में ए आ जाएगा दोसा से ऑप्शन ए दोसा 137 पटेलिया बीचियो लर्वे माचर क्या है 137 में ऑप्शन नमबर ए आ जाएगा मिवाड के परशिद गीत सामाजिक विज्ञान उन सभी विज्ञानों के लिए एक सामाने शब्द के रूप में जो मानों मामलों संबंदित है यह परिपाशित किया गया है 138 में ऑप्शन नमबर C आ जाएगा फेर चाइल्ड द्वारा फेर चाइल्ड द्वारा 149 में इसे कौन सी स्रव्य सामगरी है 149 में A आ जाएगा लिंगवा फोन ओप्शन ए अगला है 140 इन में से कौन सा एक किल पैट्रिक द्वारा दिया गया परियोजना का प्रकार नहीं 140 में ऑप्शन नमबर B आ जाएगा विद्वनसक परियोजना 141 पर आ जाते हैं रेखी है अभी क्रमित अनुदेशन का प्रतिवादन किस ने किया और 141 में ऑप्शन नमबर B आ जाएगा B F स्किनर ने 142 इन में से कौन सी एक आंकलन की सीमा नहीं है 142 में D आ जाएगा भाय 143 में ऑप्शन नमबर B आ जाएगा अधीगम करता की पारिवारिक प्रिष्ट भूमी का ग्यान 144 में से कौन सा एक साई सुमिलित है 144 में ऑप्शन नमबर D आ जाएगा अरस्तु आगमन और निगमन विदी 145 में सामाजी का अध्यान सिक्षन का समने देशन नहीं है 145 में ऑप्शन नमबर D आ जाएगा जाती प्रिष्णचा जाती प्रिष्णचा 146 में का गया है समश्या के समधान के लिए कितने चरणों का सुझाओ दिया गया है 146 में C आ जाएगा 5 चरण 147 रेडियो तरेंग किस परस से वापिस आती है 147 में उप्शन नंबर सी आ जाएगा आयन मंडल 148 पर आ जाते हैं सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक शेयर करते और भी पेपर देखना चाहते हैं लिंक आपको ओप्शन दी और 149 में कि धाराओं में से कौन सी ठंडी धाराएं हैं 149 में बी आ जाएगा यहां पर एक दो और तीन लेब्राडोर धारा ओया शीवो धारा और तीन बैंगु एलो बैंगु एला धारा आगे चलते हैं अगले पर और अगला कुशन है उपभू के समय जवारिय कम होता है 150 में सी सामाने से अधिक ठीक है जवारिय करम कितना होता है सामाने से अधिक